नमस्कार, thinq360 में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं पूजा शर्मा। आज हम हैं राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान में और आपको रूबरू करवाते हैं राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान के कुलपति संजीव शर्मा जी से। सर, आपका स्वागत है thinq360 में।
धन्यवाद पूजा जी, और मेरा भी आपके चैनल के सभी दर्शकों को सादर नमस्कार। जी।
अ, सर, सबसे पहला सवाल जो मैं एक्साइटेड हूँ पूछने के लिए, जैसे ही मैं इस संस्थान में एंटर हुई हूँ तो मैंने यहाँ पे बहुत सारे फॉरेन वाले स्टूडेंट को देखा है।
जी। जी।
क्या राज है सर, हमारे स्टूडेंट बाहर जा रहे हैं, फॉरेन के स्टूडेंट यहाँ आ रहे हैं, ये आयुर्वेद का प्रकोप है या?
देखिए, आज का जो परिदृश्य है, पूरे ये वैश्विक परिदृश्य है, ये बात सही है कि हमारे बहुत सारे छात्र बाहर पढ़ाई के लिए जाते हैं, लेकिन आयुर्वेद जो कि एक भारतीय ज्ञान है और भारतीय, भारत की तरफ से विश्व को बहुत बड़ी एक देन है, उसको पढ़ने के लिए निश्चित रूप से जो विदेशी छात्र हैं, उसको जानने के लिए जो भी लोग जानना चाहते हैं उनको भारत आना पड़ेगा। और यहाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान में हमारे यहाँ लगभग 16 देशों के छात्र जो हैं यहाँ अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। वो अलग-अलग स्तर पे पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे ग्रेजुएशन में बीएमएस भी कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन पीजी भी कर रहे हैं और पीएचडी भी कर रहे हैं। तो अलग-अलग उसमें और शॉर्ट टर्म कोर्सेज़ के लिए भी हमारे पास बहुत सारे जो विदेशी छात्र हैं वो यहाँ पर आते हैं और सफलता से अपनी जो शिक्षा है वो यहाँ से ग्रहण करके अपने देश में एक भारत का एक बहुत अच्छा एक संदेश लेकर के, बहुत अच्छा ज्ञान लेकर के और हमारे एक तरह से एम्बेसडर बन करके वो हमारे ज्ञान को वहाँ बढ़ा रहे हैं।
हमारे छात्रों में जो आयुर्वेद है उसके लिए अवेयरनेस बढ़े, हम उन्हें किस तरीके से बताएँ कि हमारे यहाँ पे बहुत अच्छे, अ, फ्यूचर है इसको लेके, हमें इसको विदेशों में बाहर इंटरनेशनल लेवल पे इसको, अ, दिखाना चाहिए, इसका जो प्रताप है वो वहाँ पे।
जी, ये बिल्कुल सही बात है कि जो आयुर्वेद के प्रति अभी जागरूकता और ख़ास करके कोविड के बाद बहुत ज़्यादा लोगों में बढ़ी है। लोग बहुत आयुर्वेद को लेकर के जागरूक हुए हैं और उस जागरूकता के कारण आयुर्वेद में जो हमारे युवा हैं, जो युवा शक्ति है, उनका आकर्षण आयुर्वेद में को आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। और उनका उत्साह बढ़ने का परिणाम यह है कि हमारे पास जो छात्रों की और एक बहुत अच्छे छात्रों की जो खेप है वो हमारे पास एडमिशन ले रही है और निश्चित रूप से इसके दूरगामी परिणाम होंगे। ये जो छात्र हमारे आयुर्वेद करके पहले भी निकले हैं या अब निकल रहे हैं, ये देश ना बल्कि देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी अपनी ख्याति प्राप्त करेंगे और कर रहे हैं। हमारे बहुत सारे छात्र, मुझे बड़ा गर्व होता है, हमारे इसी संस्थान के बहुत सारे छात्र विदेशों में भी अपना बहुत सारा आयुर्वेद के माध्यम से नाम कमा रहे हैं। वहाँ आयुर्वेद का प्रचार प्रसार और आयुर्वेद का लोगों को फ़ायदा मिले, लाभ मिले, ऐसे कार्य वो बाहर भी कर रहे हैं और देश में तो चल ही रहा है।
विशेष तौर पे सर, कोविड के टाइम पे आयुर्वेद ने बहुत अच्छा रोल किया है, रोल प्ले किया है, जिसमें भारत की भूमिका बहुत ही अग्रणी रही है। भारत ने लीड किया है इंटरनेशनल लेवल पे। कोविड से पहले और कोविड के बाद तो स्टूडेंट का जो यहाँ पे एडमिशन लेने का है वो क्रेज़ बढ़ा है, घटा है, क्या रहा है सर?
देखिए, आयुर्वेद का वैसे तो अगर आप देखें तो आज़ादी के बाद ही आ, हमारे देश में आयुर्वेद के प्रति लोगों का रुझान धीरे धीरे बढ़ रहा था। लेकिन ये बात सही है कि जैसे ही कोविड आया और आयुर्वेद की शक्ति को आ, लोगों ने, आम जन ने न केवल हमारे देश में बल्कि विदेश में भी लोगों ने इसको पहचाना और हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री महोदय और जो वर्तमान सरकार है उन्होंने भी एक संदेश पूरे देश को और पूरे विश्व को दिया कि हम आयुर्वेद और भारतीय चिकित्सा पद्धतियाँ दूसरी भी जो हैं उनके माध्यम से हम स्वास्थ्य लाभ कर सकते हैं, स्वस्थ रह सकते हैं और स्वस्थ व्यक्ति, स्वस्थ स्वस्थ समाज और स्वस्थ राष्ट्र की कल्पना और स्वस्थ विश्व की कल्पना हम कर सकते हैं। उसके कारण बहुत सारी अवेयरनेस आम जन में बढ़ी और जैसे ही अवेयरनेस वहाँ पर बढ़ी तो छात्रों का आकर्षण निश्चित रूप से कोविड के बाद आयुर्वेद के प्रति काफ़ी बढ़ा है।
सर, आप इस चीज़ को मानते हैं या कैसे देखते हैं कि भारत के लोग जब तक हमारी कोई चीज़ इंटरनेशनली साबित नहीं हो जाती हम उस पर यकीन नहीं करते, क्योंकि हमारा आयुर्वेद वर्षों पुराना है।
जी।
तो क्या सोचते हैं?
देखिए, ये बात सही है कि कुछ हद तक कि कई बार जब विदेशी ठप्पा या फॉरेन वाले जब या विदेशी लोग जब कहते हैं कि ये बात सही है तो उसको हम सहज स्वीकार करते हैं। लेकिन अब हमारे देश में भारत अपना बदल रहा है और भारत आत्मनिर्भर हो रहा है और भारत की पहचान अब विश्व में एक अलग देश के रूप में हो रही है। और उसका परिणाम ये है कि आज भारतीय भारतीय होने पर गर्व करता है। भारतीय वस्तुओं की, भारतीय व्यापार की, भारतीय टेक्नोलॉजी की, भारतीय औषधियों की अब लोग उस पर गर्व करते हैं। तो अब ये बात कि अब सिर्फ विदेशी लोग उसको रिकॉग्नाइज़ करेंगे तब हम पहचानेंगे, ऐसा नहीं है। आज हमें अपने इस इस बढ़ते हुए भारत, उन्नत होते हुए भारत और आत्मनिर्भर भारत में ये ये सोच अब बदलने लगी है। धीरे धीरे ये ये बदलेगी और बहुत जल्दी लोग जो हैं भारतीयता पे पूर्ण रूप से विश्वास करेंगे, जो करना भी चाहिए और होना भी चाहिए तो वो होगा। तो परिदृश्य बड़ा तेज़ी से बदल रहा है क्योंकि ये बदलता भारत है।
ये बदलता भारत है। कोविड के बाद मैं जानना चाहती हूँ सर कि कोविड के बाद लोगों का क्रेज जैसे होता है, एसएमएस स्टेट इंस्टीट्यूट है, अदर हॉस्पिटल्स हैं, लोग वहाँ पे जाते थे, भीड़ रहती थी। यहाँ जो हॉस्पिटल की सुविधाएं हैं, लोग उन पे कितना बिलीव कर रहे हैं और किस लेवल पे लोग यहाँ पे इलाज के लिए आ रहे हैं?
जी देखिए, भारत में कई तरह की चिकित्सा पद्धतियाँ काम करती हैं। हम आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति पे काम करते हैं, आधुनिक चिकित्सा पद्धति के बहुत सारे चिकित्सालय और विश्व इसके महाविद्यालय हैं, मेडिकल कॉलेजेस हैं, तो सबकी अपनी अपनी उपादेयता है। वहाँ भी लोग लोग जो है पूरा पूरा फ़ायदा ले रहे हैं और हमारे यहाँ भी ये निश्चित है कि हमारे चिकित्सालयों में अब रोगियों की जो संख्या है वो बहुत बढ़ रही है और रोगियों का जो संतुष्टि का जो ग्राफ होता है, जिसको सेटिस्फेक्शन इंडेक्स कहते हैं, वो इम्प्रूव हो रहा है, बहुत बढ़िया हो रहा है और हमारे पास रोगियों की संख्या बहुत बढ़ रही है। ये एक तो लगातार सतत प्रक्रिया भी थी, लेकिन इस सतत प्रक्रिया को कोविड के जो अनुभव रहे लोगों के और जिस तरह से आयुर्वेद ने और आयुष ने कंट्रीब्यूट किया, तो उसके कारण जो है लोगों का रुझान आयुर्वेद के प्रति निश्चित रूप से और हमारे संस्थान के प्रति भी काफ़ी बढ़ा है।
सर, ओपीडी और आईपीडी की जो सर्विसेज हैं, किस तरीके से वो बेनिफिशियल साबित हो रही हैं? दूसरा जो स्टूडेंट के लिए है कि उनको लेबोरेटरीज किस तरीके से वो चीज़ों को लाइक प्रयोग करें, उनको किस तरीके से करें, तो क्या?
हम्म। जी देखिए, हमारे यहाँ जो अगर मैं राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान के चिकित्सालयों की बात करें तो हम मल्टीपल हॉस्पिटल्स रन करते हैं यहाँ जयपुर के अंदर ही। एक तो हमारा जो कैंपस का मेन हॉस्पिटल 280 बिस्तरों का वो अस्पताल है और उसमें खूब भीड़ हमारे पास रोगियों की रहती है, आउटडोर में भी और इंडोर में भी खूब भीड़ रहती है। इसके अतिरिक्त हम शहर में एक और बॉम्बे वाला के नाम से एक हॉस्पिटल है जिसमें इंडोर और आउटडोर दोनों फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ भी है। और ये जवाहर नगर में हमारा एक सैटेलाइट क्लिनिक है, जम्बा रामगढ़ में एक और सैटेलाइट क्लिनिक है और एक बहुत बड़ा कैंपस ढाई सौ बिस्तरों का चिकित्सालय और साथ में आयुर्वेद महाविद्यालय जिसमें स्नातक और स्नातकोत्तर दोनों तरह की शिक्षा जो दी जाएगी वो पंचकूला में हमारा लगभग बन के तैयार हो रहा है, तो उसका उद्घाटन अपेक्षित है कि इसी वर्ष हम कर लेंगे। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा विस्तृत हमारा इस राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान का क्षेत्र है। जहाँ तक आपने प्रयोगशालाओं की बात करी कि बच्चों के लिए प्रयोगशालाएँ कैसी हैं, यहाँ मैं ये आपको बता दूँ, आपके माध्यम से मैं आम जनता को ये बताना चाहता हूँ कि राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान में जो पूरे भारतवर्ष में जितने हमारे संस्थान आयुर्वेद के हैं उनमें सबसे अच्छी प्रयोगशालाएँ यहाँ पर हैं।
बिल्कुल एडवांस लेबोरेटरी, चाहे वो क्लिनिकल लेबोरेटरीज हों, सिमुलेशन सिमुलेशन लैब्स हों, चाहे वो वर्चुअल रियलिटी लैब हों या हमारे एनाटॉमी के डाइसेक्शन टूल्स हों, और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में बहुत अच्छी अच्छी और और हमारा जो ड्रग डेवलपमेंट यूनिट है बहुत विस्तृत यूनिट है। तो बहुत बड़ी सुविधाएं छात्रों को और यहाँ पर रिसर्च करने वालों को और यहाँ पर जो फैकल्टी है उनको बहुत बड़ी सुविधाओं का हमने एक वो किया है, यहाँ प्रबंध है जिसमें हम हर तरह की सुविधा प्राप्त कर सकते हैं।
सर, युवाओं को प्रेरित करने के लिए कि उनका क्या फ्यूचर है आयुर्वेद में, क्या आप बताएंगे कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, किस लेवल पे वो ले जा सकते हैं, उनका क्या स्कोप है फ्यूचर?
देखिए, युवाओं की आज का जो युवा है भारत में, उसकी दो सबसे बड़े उसके पास प्रश्न रहते हैं। सबसे पहला एक रोजगार का, सबसे पहला तो उसको ब्रेड बटर है, और उसके बाद उसके उन्नति का, ग्रोथ का, कैरियर प्रोग्रेशन का।
एग्जैक्टली। हम्म
तो कैरियर और कैरियर प्रोग्रेशन, ये दो सबसे विकराल प्रश्न उसके पास रहते हैं। तो मैं युवाओं को आपके माध्यम से ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि अगर आयुर्वेद को वो एक अपने कैरियर के रूप में अपनाते हैं तो बहुत बड़ी उनके सिर्फ ब्रेड बटर का प्रश्न नहीं है, बहुत बड़ी ग्रोथ उनके पास होने का एक बहुत बड़ा बड़े अवसर रहता है।
हम्म
क्योंकि आयुर्वेद को जब आप अडॉप्ट करते हैं तो आयुर्वेद में सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ आप सिर्फ एक चिकित्सा के क्षेत्र में ही जा सकते हैं या एक टीचिंग प्रोफेशन में आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली टीचिंग में जा सकते हैं। बहुत सारे और ऐसे आयाम हैं, कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि आप इंडस्ट्री में जा सकते हैं, आप एंटरप्रेन्योरशिप में जा सकते हैं, आप इनोवेशन में जा सकते हैं, आप न्यू स्टार्टअप्स में जा सकते हैं। हम यहाँ पर इंक्यूबेशन सेंटर की भी खोलने की कोशिश कर रहे हैं, तो इंक्यूबेशन सेंटर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यानी अपने आइडियाज़ को मूर्त रूप देने का आज जो एक परिदृश्य बना है पूरे देश में, इससे बढ़िया कभी नहीं था।
हम्म
तो इस अवसर का हमें फ़ायदा उठाना चाहिए और हमारे युवाओं को निश्चित रूप से आयुर्वेद में आकर के अपने रोज़गार की संभावनाओं को और रोज़गार और अपने जीवन में उन्नति की संभावनाओं को तलाशना चाहिए और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये मैं एश्योर कर सकता हूँ, गारंटी दे सकता हूँ।
जब आप कहते हो सर इंक्यूबेशन सेंटर यहाँ पे इस्टेब्लिश करने की बात है, और एक जो स्टूडेंट जब अदर मेडिकल की पढ़ाई करते हैं तो उनके लिए एक स्कोप होता है कि या तो वो डॉक्टर हैं किसी पर्टिकुलर डिग्री के हैं या फिर अपना पर्सनल क्लिनिक उन्होंने खोल लिया।
जी।
यहाँ पे आप तमाम डिफरेंट तरीके की बात कर रहे हैं कि वो अ, किसी इंडस्ट्री में जा सकते हैं, स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं या और भी स्किल्स हैं जैसे लोगों को पर्टिकुलरली पर्सनली भी ट्रीट कर सकते हैं।
जी।
पहले तो आप मुझे इंक्यूबेशन सेंटर क्या है, किस तरीके से आप इसमें अ, करने वाले हैं चीज़ें, उसके बारे में बताइए। बाकी
देखिए, इंक्यूबेशन सेंटर ये आपको सभी को ध्यान है कि भारत सरकार की ये योजना है, department of science and technology की डिपार्टमेंट की योजना है कि जितने भी बड़े विश्वविद्यालय हैं, जो भी विश्वविद्यालय हैं, वहाँ पर एक इंक्यूबेशन सेंटर होना चाहिए। और उस इंक्यूबेशन सेंटर का उद्देश्य ये है कि युवाओं को आकर्षित करना, क्योंकि युवा जो हमारा माइंड है, युवा जो यंग ब्रेन जो है वो बहुत टैलेंटेड है, उसके पास एनर्जी भी है, उसके पास आइडियाज़ भी हैं, लेकिन उनको हैंड होल्डिंग नहीं है।
राइट।
ठीक है, उनको हैंड होल्डिंग चाहिए, उनको मोटिवेशन चाहिए और उनको थोड़ा सा पैसा चाहिए ताकि वो अपना जो आइडिया है उसको किसी उसको एग्जीक्यूट कर सकें। मान लो किसी को लगता है कि मेरे मेरा जो ये प्रोजेक्ट मैं प्लान कर रहा हूँ उसमें लगभग चार पाँच लाख रुपए का खर्चा चाहिए।
हम्म
अब उसके पेरेंट्स हो सकता है वो चार पाँच लाख रुपए का खर्चा ना उठा सकें, तो उसका आइडिया, वो उसका जो विचार है वो उसके दिमाग में रह जाता है।
हम्म
अगर हम उसको सपोर्ट करते हैं, उसका हैंड होल्ड करते हैं, उसको कुछ सीड मनी दे देते हैं हम, और साथ में उसकी मेंटरिंग भी करते हैं, तो वो अपने उस आइडिया को एक मूर्त रूप दे सकता है।
हम्म
जब वो उसका मूर्त रूप दे देगा तो एक प्रोटोटाइप में हम उसको डेवलप कर सकते हैं। और अगर प्रोटोटाइप अगर लगता है कि सक्सेसफुल है, यूज़फुल है, तो वो इंडस्ट्री को ट्रांसफ़र किया जा सकता है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हो सकती है।
हम्म हम्म राइट।
तो ये युवाओं को एक बहुत बड़ा अवसर है कि अगर हम यहाँ पर इंक्यूबेशन सेंटर की बात कर रहे हैं तो युवाओं के लिए वो निश्चित रूप से बड़ा अवसर होने वाला है कि हम यहाँ पर वो इंक्यूबेशन सेंटर चलाएं, उनको आमंत्रित करें, उनको हैंड होल्ड करें, उनकी मेंटरिंग करें, उनकी मोटिवेशन करें, और उनको अगर आवश्यकता है तो भारत सरकार की जो स्कीम्स हैं उसके अंतर्गत उनको कुछ हम सीड मनी उनके प्रोजेक्ट्स के लिए दें, और वो कुछ जो बना के लाएंगे, अगर वो अच्छा पाया जाता है तो टेक्नोलॉजी हम इंडस्ट्री को देंगे और इंडस्ट्री जो है उसको मार्केट में लाएगी।
हम्म हम्म
तो ये सारा इंक्यूबेशन सेंटर के माध्यम से होना है ताकि युवा जो हमारे हैं, जो यंग ब्रेन्स हैं, जो बिल्कुल इंटैक्ट हैं, फर्टाइल हैं, टैलेंटेड हैं, एनर्जेटिक हैं, मोटिवेटेड हैं, लेकिन कहीं खो ना जाएं भीड़ में, तो उनको टैप करने के लिए इंक्यूबेशन सेंटर की भारत सरकार ने कल्पना की है, चल रहे हैं बहुत सारे संस्थानों में।
हम्म
हम भी ये एक प्रयास कर रहे हैं कि हम यहाँ अपने यहाँ एक अच्छा इंक्यूबेशन सेंटर जो खोलें।
युवाओं में सर आफ्टर कोविड जो एडमिशन का ग्रोथ है वो कितना बड़ा है, प्लस जो पास आउट हैं, लाइक ग्रेजुएशन पास आउट हो गए, पीएचडी होल्डर हो गए या मास्टर्स किए हुए हो गए, उनके क्या नए आविष्कार किए हैं यहाँ से जाने के बाद, या अभी तक वो स्टूडेंट जुड़े हुए हैं? और कोई अगर करना चाहता है, जैसे आपने इंक्यूबेशन सेंटर की बात की, तो किस तरीके से कनेक्ट होके कर सकते हैं?
देखिए, यहाँ से हम, हमारे यहाँ से ग्रेजुएट्स भी बाहर निकलते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट्स भी निकलते हैं और पोस्ट डॉक्टरल स्टूडेंट्स यानी पीएचडी करने के बाद भी निकलते हैं। इसके अतिरिक्त डिप्लोमास भी हमारे पास हैं।
और सभी लोग कहीं ना कहीं अपने किसी न किसी रोज़गार में हैं।
हम्म।
हम अच्छी बात यह है कि क्योंकि ये चिकित्सा व्यवसाय से जुड़ी हुई शिक्षा है, इसलिए एक सबसे पहला तो ये रहता ही रहता है कि और कहीं नहीं तो अपनी प्रैक्टिस, अपनी चिकित्सा व्यवसाय तो आदमी शुरू कर ही लेता है।
राइट।
इसके अतिरिक्त जो ग्रेजुएट्स हैं वो पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लेते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट के बाद वो स्पेशलिस्ट या किसी पर्टिकुलर फील्ड में एक्सपर्ट हो जाते हैं, तो फिर वो अलग अलग दिशाओं में जा सकते हैं। वो टीचिंग में चले जाते हैं, बहुत सारे आयुर्वेदिक कॉलेज हैं जहाँ टीचिंग में चले जाते हैं, रिसर्च में चले जाते हैं, प्राइवेट हाउसेज में चले जाते हैं, इंडस्ट्री जितनी फार्मा इंडस्ट्रीज़ हैं जो आयुर्वेद की औषधियाँ बनाती हैं वहाँ पर चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
इसके अतिरिक्त और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, कहीं लेबोरेटरीज़ में अपॉइंट हो जाते हैं या सी एस I R में, सी सी आर एस में, ये बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ वो अपने आप को इन्वेस्ट करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल अपने प्राइवेट अपने हॉस्पिटल्स या एंटरप्रेन्योरशिप के अंतर्गत अपने अलग तरह के वेंचर जो हैं वो शुरू कर रहे हैं। तो हमारे, मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे यहाँ से जो भी जितने भी ग्रेजुएट्स निकले हों, चाहे पोस्ट ग्रेजुएट लगे हैं, सभी वेल सेटल्ड हैं। एक आध दो परसेंट अगर कोई ऐसे होंगे जो जिनका मुझे ज्ञान नहीं है, अगर ऐसे होंगे तो वो कहीं अपनी कमी के कारण होंगे या उनको किसी समय पर कहीं सही मार्गदर्शन नहीं मिला हुआ या किसी ने हैंड होल्ड नहीं किया हुआ।
एग्जैक्ट।
लेकिन यहाँ से जैसे आपने प्रश्न किया कि क्या वो छात्र यहाँ से जुड़े हुए हैं, बिल्कुल जुड़े हुए हैं।
हम्म। अच्छा।
छात्र भावनात्मक रूप से जुड़े हुए हैं। और अभी हम परसों से ही हम यहाँ पर एक एलुमनाई मीट कर रहे हैं, दो और तीन को हमारी बहुत बड़ी एलुमनाई मीट है जिसमें पुराने छात्र, और आपको मैं बताना चाहता हूँ कि उन्नीस सौ बासठ के बैच के छात्र भी उस एलुमनाई मीट में आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ बासठ से लेकर के तो 2022 तक के जो एलुमनाई यहाँ के पास आउट हुए हैं वो सारे यहाँ आ रहे हैं।
हम्म।
तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्नीस सौ बासठ में जिसने ग्रेजुएशन कर ली थी और आज एक दो सौ, दो हज़ार बाईस में जिसने ग्रेजुएशन कर ली है वो आपस में मिलन हो रहा है उन लोगों का।
जी। हम्म।
तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने इमोशनली लोग इस संस्थान से जुड़े हुए हैं, इस विद्या से जुड़े हुए हैं और इस मिट्टी से जुड़े हुए हैं और आपस में भी जुड़े हुए हैं वो।
भारत विश्व गुरु बनेगा जब हमारा आयुर्वेद, हमारी एजुकेशन जो प्रणाली है वो आगे बढ़ेगी। इसी दिशा में जब सर बता रहे हैं कि जो उन्नीस सौ बासठ के छात्र, सही सही बताया सर, तो एल्यूमिनाई मीट कर रहे हैं जिसमें जो पुराने पास आउट स्टूडेंट हैं वो भी आ रहे हैं। तो आ, सर आप इस दिशा में क्या सोचते हैं कि बिल्कुल भारत विश्व गुरु बने और जो हमारा आयुर्वेद है आगे बढ़े, इसको लेके क्या सोच है अभी एल्यूमिनाई मीट करने के लिए?
देखिए, एलुमनाई मीट तो एक पुराने छात्रों का मिलन है, लेकिन जहाँ तक आपने बात कही कि भारत विश्व गुरु बने, ये एक बहुत बड़ा एक विचार है और ये भारत विश्व गुरु था और उस उस दिशा में और उस दशा में भारत को पुनः हमने स्थापित करना है, ये हमारा सबका उद्देश्य होना चाहिए।
हम्म, ब्रॉड जी। जी।
अब भारत विश्व गुरु कैसे बनेगा?
जी।
हम अगर पश्चिम या जो बाहर के देश हैं उनको कॉपी करके कुछ कुछ करते रहेंगे तो हम कहीं स्टैंड नहीं करेंगे।
जी। करेक्ट।
हमें कुछ अपना जो मूल हमारा है, ओरिजिनल है, उसको सामने लाना होगा।
हम्म हम्म।
और भारत एक ऐसा देश है जो जहाँ पर सभ्यता सबसे पहले आई, जहाँ पर विज्ञान विज्ञान सबसे पहले पला बढ़ा। यह अलग बात है कि कई कारण रहे, विदेशी आक्रमणकारी रहे, मुगल रहे, हमारे यहाँ अंग्रेज़ों ने राज किया, जिसके कारण हमारे ज्ञान जो या हमारा जो खज जो ज्ञान का खजाना था उसको तहस नहस किया, हमारी संस्कृति पे प्रहार हुए, हमारी वेशभूषा पे प्रहार हुए, हमारे खाने पीने पे आहार प्रहार हुए, हमारी भाषा पे प्रहार हुआ।
जी।
आज हम अगर भाषा की ही बात करें तो बहुत सारे ऐसे हमारे मूल शब्द हैं जो अब हमारी भाषा से बाहर हो रहे हैं बड़ी जल्दी।
हम्म।
जैसे मैं उदाहरण दूं कि माता पिता, आज के परिप्रेक्ष्य में हम हिंदी में माता और पिता बोलते हैं, लेकिन कितने लोग हैं जो अपने यंग जो बच्चे हैं, जवान जो बच्चे हैं, वो कितने लोग हैं अपने माँ को माता बोलते हैं, पिताजी को पिता बोलते हैं।
राइट। Mom dad.
ऐसा ये सब कुछ ये हमारी संस्कृ भाषा पे प्रहार है, ऐसे संस्कृति पे प्रहार है।
हम्म
तो इन चीज़ों से हमें बाहर आना पड़ेगा। अगर हम अपने मूल जो है, हमारा मूल ज्ञान जो है, और भारत एक ऐसा देश है जहाँ प्राचीन ज्ञान भी बहुत है और अर्वाचीन ज्ञान हमारे पास जो आधुनिक विज्ञान है उसका भी बहुत अच्छा ज्ञान है।
हम्म
और उसका हमने बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं कि, और मैंने पहले भी कहा कि हम आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ रहे हैं, चाहे वो वैक्सीन हो, चाहे वो आ, हमारा स्पेस साइंस हो, चाहे वो मॉलिक्यूलर साइंस हो, हर जगह हम आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म
उसी तरह से हमें आगे बढ़ना पड़ेगा और हमारे जो मौलिक जो विज्ञान है, योग है, आयुर्वेद है और बहुत सारे ऐसे ज्योतिष है, भारतीय विद्याएं हैं, जिनको हमें अपना करके विश्व को बताना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, सिखाना पड़ेगा, तब विश्व गुरु हम बन पाएंगे। सिर्फ एक पश्चिमी सभ्यता को और पश्चिम ज्ञान को लेकर के उसको हम नकल करके उसको रिप्रोड्यूस करते रहेंगे तो हम कहीं टिकने वाले नहीं।
बिल्कुल।
जी।
सर, आपने वैक्सीन की बात की, कोविड की तीसरी लहर के बारे में भी बातें हो रही थी, तो अभी उसको लेके अलर्ट कितना है आयुर्वेदिक संस्थान, किस लेवल पे परीक्षण किए जा रहे हैं?
देखिए, आज तो आज के भारत की मैं बात करूं तो सिर्फ आयुर्वेदिक संस्थान नहीं बल्कि एक आम जन भी कोविड को लेकर के, वैक्सीन को लेकर के पूरी तरह अलर्ट है, पूरी तरह जागरूक है। और हमारे यहाँ भी वैक्सीनेशन का जो ड्राइव है वो चलता है और चल रहा है। तीनों तरह की वैक्सीन यहाँ पर हमारे यहाँ सेंटर है और तीनों तरह की वैक्सीन हमारे यहाँ लगती है। और कोविड को लेकर के हमारा संस्थान हमेशा अग्रणी रहा है, चाहे फर्स्ट वेव हो, चाहे सेकंड वेव हो, या बीच के अंतराल हो, पोस्ट कोविड हो, रिसर्च हो, या फ्री डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ड्रग्स हो, या मैन पावर की सप्लाई हो, हमारा संस्थान सदैव आगे रहा है और आगे भी आगे रहे, आगे ही रहेगा। तो इसमें कोई दो राय नहीं। हमारे चाहे छात्र हों, कर्मचारी हों, हमारे अध्यापक हों, चाहे हमारे चिकित्सक हों, सब ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका कोविड के इस जो विकट का, काल था उसके दौरान करी है और आगे भी करते रहेंगे। हम ना केवल कोविड अपितु जो भी इस तरह की बीमारियां या इस तरह की समस्याएं आती हैं देश के सामने, संस्थान उसके लिए सबसे आगे खड़ा है।
सर, जब स्टूडेंट मेडिकल की पढ़ाई करते हैं तो ये रहता है कि पूरा जो सिलेबस है वो इंग्लिश में होता है। आयुर्वेदिक की पढ़ाई करने के लिए लैंग्वेज कहीं बैरियर होता है? क्योंकि जब मैं यहाँ पे विदेशी स्टूडेंट्स को देख रही हूँ तो
देखिए, लैंग्वेज कभी कोई बैरियर नहीं होता, कहीं भी किसी को बैरियर नहीं होता है। सिर्फ एक मन में भावना चाहिए, मन में भावना है कि मुझे सीखना है तो वो लैंग्वेज बैरियर सब क्रॉस हो जाते हैं। ठीक है।
सर, सिलेबस की बात है जहाँ तक वो किस
सिलेबस देखिए, यहाँ जैसे राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान की बात करें, सिलेबस यहाँ इंग्लिश में भी है, उसी को हिंदी में भी है और संस्कृत में भी है।
भाषा में?
तीनों लैंग्वेजेस हम यूज़ करते हैं, संस्कृत, हिंदी और इंग्लिश, तीनों। हम स्टूडेंट्स को कोशिश करते हैं जो खास करके विदेशी हैं वो किस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं, लेकिन उनको हिंदी ज़रूर सीखनी पड़ती है, सिखानी पड़ती है, क्योंकि वो हम तो उनको इंग्लिश में क्लासरूम में पढ़ा देंगे या संस्कृत के उनको जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है वो करवा देंगे, लेकिन क्योंकि जब वो चिकित्सालय में अपनी ट्रेनिंग करने जाएंगे तो उनको रोगियों से बात करनी है, तो रोगी एक बेचारा इंग्लिश नहीं जानता वो भी यहाँ पर आता है, और हम तो खास करके हिंदी भाषी क्षेत्र में है तो यहाँ हिंदी बोलने वाले ही लोग आते हैं।
राइट। हम्म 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 गांव देहात से जी। हम्म हम्म
तो उस अगर वो जो छात्र है जो ट्रेनिंग ले रहा है वो अगर रोगी से सीधे बात नहीं कर पाएगा तो वो किसी उस ट्रेनिंग उसकी अच्छी नहीं हो सकती है।
हम्म हम्म
इसलिए उसको हिंदी भी सीखनी पड़ती है और सीखते हैं, बहुत अच्छी तरह सीखते हैं, अच्छा बोलते हैं, उनकी हिंदी सुन के हमें बहुत अच्छा लगता है।
जरूर।
वो संस्कृत भी पढ़ते हैं और वो इंग्लिश में भी ज्ञान अर्जित करते हैं।
जी।
वो हमारे पूरे हमारे और बहुत सारे ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हम तो अभी भारत में ही बसेंगे, भारत बहुत अच्छा लगता है। तो ये हमारे भारत का, हमारे लोगों का प्यार, भारत का, का जो एक संस्कृति है उसका, और जो हमारे आयुर्वेद की जो शक्ति है उसका है कि लोग इतने आकर्षित उसके लिए होते हैं, खास करके विदेशी लोग।
हाँ हाँ। हम्म हम्म जी।
जी।
सर, अ, मैंने नेट पे देखा था जब वेबसाइट में लिखा हुआ था, panchakarma, ayurveda और होम्योपैथिक तीनों को आप कैसे डिफाइन करेंगे सर? कैसे एक दूसरे से एक दूसरे से अलग हैं या
नहीं देखो, panchakarma तो आयुर्वेद ही है, आयुर्वेद का ही एक एक पार्ट है।
पार्ट?
panchakarma आयुर्वेद से अलग नहीं है, वो आयुर्वेद में ही है।
हम्म
होम्योपैथी बिल्कुल एक अलग चिकित्सा विज्ञान है, जैसे अलग अलग चिकित्सा पद्धतियां हैं भारत में, कई चिकित्सा पद्धतियां चलती हैं। मैंने आपको पहले कहा आयुर्वेद है, योग है, यूनानी है, होम्योपैथी है, सिद्ध है। ये पैथीस जो आयुष सिस्टम जिनको कहते हैं वो यहाँ है।
हम्म
सोवा रिग्पा एक अलग से है, उसके साथ साथ जो वेस्टर्न मेडिसिन है या एलोपैथी जिसको कहते हैं या मॉडर्न मेडिसिन कहते हैं वो अलग है।
हम्म हम्म
तो हर एक विज्ञान की एक अलग फिलॉसफी होती है। जो वेस्टर्न मेडिसिन है या एलोपैथी है उनकी अलग फिलॉसफी है, अलग उनकी प्रिंसिपल्स हैं, उसके अनुसार वो काम करते हैं और वो बहुत बढ़िया हैं।
ऐसे ही आयुर्वेद के अलग सिद्धांत हैं, आयुर्वेद के एक मौलिक सिद्धांत हैं और उन उनके ऊपर उनके सिद्धांतों के अनुसार जो है वो काम हम लोग उसके अनुसार काम करते हैं। होम्योपैथी के अपने सिद्धांत हैं, होम्योपैथी का मुझे ज्ञान नहीं है इसलिए मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन होम्योपैथी और आयुर्वेद ये दोनों अलग अलग चिकित्सा पद्धतियाँ हैं और अलग अलग तरीके से अलग अलग चिकित्सा सिद्धांतों पर काम करते हैं।
सर, आज बजट पेश हो रहा है और आपको क्या उम्मीदें हैं कि आयुर्वेद के लिए स्पेशली क्या होना चाहिए, जो कमियां आपको लगती हैं कि ये अभी बाकी है, इसमें और सुधार की ज़रूरत है, इसके लिए बजट होना चाहिए?
आज बजट पेश हो रहा है, निश्चित रूप से हमारी आदरणीय वित्त मंत्री महोदया आज बजट पेश कर रही हैं। अभी बजट को मैंने देखा नहीं है कैसा क्या उसमें दिया गया है, हाँ, लेकिन निश्चित रूप से जो वर्तमान सरकार है, भारत सरकार ने आयुर्वेद को लेकर के और आयुष को लेकर के बजट के लिए कभी अपने अपने मतलब कोई संकोच नहीं किया है, निसंकोच उसमें बजट दिया है और बजट की कहीं कोई कमी नहीं।
उम्मीद है सर।
ये कहे कोई कि बजट की, की कमी के कारण इस वक्त आयुर्वेद का प्रचार प्रसार या प्रयोग जो है वो रुक रहा है, तो ऐसा मैं नहीं मानता हूँ। भारत सरकार की तरफ से पूरा खुली खुला एक तरह से खुली सहायता जो है बजट के रूप में दी जा रही है और उम्मीद है कि इस बजट में भी हमें आयुर्वेद को बहुत अच्छा एक हिस्सा जो है बजट का मिलेगा। प्रश्न हमारे ऊपर आता है कि जो बजट हमें मिल रहा है उसका हम कितना प्रयोग, कितना सही तरीके से प्रयोग कर रहे हैं, वो बहुत एक हमारे ऊपर जिम्मेवारी आ जाती है, क्योंकि बजट लेना या बजट देना ही पर्याप्त नहीं है, उसको सही तरीके से प्रयोग करना और जनता के हित के लिए प्रयोग हो, छात्रों के हित के लिए प्रयोग हो, अनुसंधान के लिए प्रयोग हो, वो हमारी हमारा दायित्व है, हमारी जिम्मेवारी है और हम कोशिश करते हैं कि वो बजट जितना भारत सरकार देती है वो अच्छी तरह से प्रयोग हो।
आज़ादी के बाद से क्या कारण लगते हैं सर आपको कि इतने दिनों बाद अब कहीं जाके आयुर्वेद सुनने में आ रहा है? मतलब लोग घरों में ठीक है, वो एक चिकित्सा पद्धति जो हमारे पुरखों की होती थी हम यूज करते थे, लेकिन जिस तरीके से आफ्टर 2014 ये आयुर्वेद बढ़ रहा है, वो भी इंटरनेशनल लेवल पे, तो कहीं ना कहीं लगता है कि सरकारों की कमी थी या हमारी कमी?
आज़ाद जब भारत हुआ तो कई तरह की समस्याएं भारत में थी, मूलभूत समस्याएं थीं और उन समस्याओं को एक से निपटना सरकारों की प्राथमिकता थी। उस समय अन्न की कमी थी देश में, कृषि उत्पाद बहुत कम थे, गरीबी थी, शिक्षा की व्यवस्था पूरी नहीं थी, तो सरकारों का बहुत सारा जो जो रिसोर्सेस हैं सरकारों के, संसाधन हैं, साधन हैं, वो वहाँ लगते थे। और धीरे धीरे हम हम शिक्षा के क्षेत्र में बहुत आगे बढ़े। ऐसे ही कृषि के जब हमारी ग्रीन रेवोल्यूशन आई और ग्रीन रेवोल्यूशन कृषि पे हम जब दूसरों पे निर्भर थे, आज हम अपने आत्मनिर्भर लगभग कृषि पे हो गए हैं। चाहे वो दलहन हो, चाहे खाद्यान्न हो, उन पे हम सारे आत्मनिर्भर हो हो गए हैं।
हम्म,
तो सरकारों का हमेशा प्रयास जन आम जन का ये कल्याण करना रहा है। लेकिन ये बात सही है कि 2014 के बाद जब वर्तमान सरकार आई और माननीय प्रधानमंत्री महोदय जी ने अपना कार्यभार ग्रहण किया तो आयुर्वेद और भारतीय जो ज्ञान है, जो भारतीयता जो है, उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया गया और ज़्यादा एक तरह से मोटिवेशन लोगों को मिली है। और उसके बाद फिर कोविड जब आया तो उसके बाद और ज़्यादा जो है उसमें मिली है।
हम्म,
तो निश्चित रूप से आयुर्वेद आगे बढ़ रहा है और भारत सरकार का उसमें पूरा योगदान है।
सर, हमारी जो शिक्षा पद्धति है उसमें हम व्यावसायिक शिक्षा के साथ साथ एक जीवन जीने की कला भी सिखाते हैं। आयुर्वेद चूँकि हमारा खुद की पद्धति है, खुद की सांस्कृतिक भी एक इसका महत्व है। जो विदेशी स्टूडेंट आते हैं सर, उनको हम व्यावसायिक के साथ साथ जीवन जीने की ऑब्वियसली कला देते हैं। आप क्या सोचते हैं कि वो यहीं रह के काम करें या बाहर जाके?
देखिए, एक बात जो आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि जीवन जीने की कला। आयुर्वेद बेसिकली चिकित्सा विज्ञान नहीं है, आयुर्वेद एक जीवन का विज्ञान है।
जी। जी।
आयुर्वेद सिर्फ यही नहीं बताता है कि आप बीमार हो गए तो ये औषधि ले लो, ये दवाई ले लो तो ठीक हो जाएंगे।
हम्म,
आयुर्वेद पहले तो ये बताता है कि जीवन जीना कैसे है और जीवन को, अपने लाइफ को, अपने बॉडी को, अपने माइंड को कैसे स्वस्थ रखना है।
राइट।
ठीक है, स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम, मतलब स्वस्थ के स्वास्थ्य की रक्षा।
हम्म,
आप स्वस्थ हैं तो हम आपको ये बताएंगे कि जो आपका स्वास्थ्य है अच्छा रहे, इस अपने स्वास्थ्य की रक्षा करें, क्या-क्या करना चाहिए ताकि आप बीमार ना हों।
जी। राइट।
हाँ, अगर जब किसी कारण से अपनी प्रज्ञा अपराध से, प्रज्ञा अपराध कहते हैं जब हम गलतियां करते हैं, खाना ठीक नहीं खा रहे हैं, सोना ठीक नहीं कर रहे हैं, चलना ठीक नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम बीमार होते हैं।
हम्म, हम्म, राइट।
तो जब बीमार होते हैं तो भी उसकी चिकित्सा आयुर्वेद में बताई गई है। और इसके अतिरिक्त जीवन के अनेक ऐसे पहलू हैं, चाहे वो आचरण को लेकर के हो, चाहे वो दिनचर्या हो, रात्रिचर्या हो, ऋतुचर्या हो, ये सारी बातें आयुर्वेद में बहुत सुंदर ढंग से लिखी हुई हैं और बताई हुई हैं कि जीवन असली रूप से कैसे जीना चाहिए।
हम्म, जी।
और आयुर्वेद का मुख्य उद्देश्य ये है कि हम प्रकृति के साथ मिलकर के जीवन जिएं, प्रकृति से अलग होकर के नहीं। और आज विडंबना ये है कि हम प्रकृति से दूर होकर के जीवन जी रहे हैं, इसलिए बहुत सारा जो है वो एनवायरमेंटल चैलेंजेस हमारे सामने आ रहे हैं।
हम्म,
लेकिन आयुर्वेद ये सिखाता है कि हम प्रकृति के ही हिस्सा हैं और प्रकृति के साथ साथ समानांतर रूप से प्रकृति के साथ साथ चलना चाहिए।
हम्म,
और प्रकृति में जो परिवर्तन हो रहे हैं, इस विश्व में जो वैश्विक परिवर्तन हो रहे हैं या ब्रह्मांड में जो परिवर्तन हो रहे हैं, वो हमारे शरीर में भी हो रहे हैं। क्योंकि ब्रह्मांड का जो एक भी परिवर्तन ऐसा नहीं है जो हमारे शरीर को और मन को प्रभावित ना करता हो। अगर ब्रह्मांड में धूप लगती है तो हमारा शरीर धूप से प्रभावित, बारिश होती है तो बारिश से प्रभावित होता है, ठंड होती है तो ठंड से प्रभावित होता है, गर्मी होती है तो गर्मी से प्रभावित होता है, बाढ़ आती है तो बाढ़ से प्रभावित होता है। यानी जो हमारा ब्रह्मांड का परिवर्तन है, यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे, यानी जो इस शरीर में है वो ब्रह्मांड में भी है, यत ब्रह्मांडे तत् पिंडे, यानी माइक्रोकॉस्म एक बहुत बड़ी कल्पना है, ये माइक्रोकॉस्म है और जो पूरा विश्व है वो मैक्रोकॉस्म है, और इनमें दोनों में सिमिलैरिटी है। जो हमारा बॉडी जो है, हमारा शरीर जो है, वो उस मैक्रोकॉस्म जो हमारा ब्रह्मांड है उसका एक रेप्लिका है छोटा सा, और वो दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं।
जी। हम्म।
हम उनको उसको डिस्कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और इस इसी कोशिश का परिणाम है कि कई तरह की प्राकृतिक आपदाएं, चाहे वो कोविड ले लीजिए, चाहे बाढ़ें ले लीजिए, भूकंप ले लीजिए, चाहे ग्लोबल वार्मिंग ले लीजिए, हमारा पॉल्यूशन ले लीजिए, सब उसी के कारण हो रहा है। जब हम ब्रह्मांड से या प्रकृति से डिस्कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं तो प्रकृति हमें डिस्कनेक्ट करने जा रही है।
सर अ, मेरा आखिरी सवाल आपसे, जो स्टूडेंट अब आयुर्वेद में आना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म कोर्सेज की आपने बात की, क्या वो जॉब के साथ वर्किंग प्रोफेशनल होके भी उनको अडॉप्ट कर सकते हैं, उनमें एडमिशन ले सकते हैं, और क्या प्रोसेस होगी?
बहुत सारे हमारे ऐसे कोर्सेज हैं जो आम जनता के लिए हैं, छोट शॉर्ट प्रोग्राम है, कोई दस दिन का प्रोग्राम है, जैसे ayurveda कुकिंग का प्रोग्राम है, हम हफ्ते का या दस दिन का चलाते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
ऐसे ही ब्यूटी ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ऐसे और बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो आम जनता के लिए हैं, जो अपना काम करते हुए इनको अपनी नौकरी करते हुए अपने ये ट्रेनिंग्स कर सकते हैं, अपनी स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं।
जी। कर
तो ऐसे कई तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हम चलाते हैं और पहले चला भी चुके हैं और अभी भी चला रहे हैं। और बहुत सारे उसमें मुझे बताते हुए खुशी होती है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसी ट्रेनिंग लेके कर गए हैं और आगे उन्होंने अपने व्यवसाय इस तरीके से शुरू की, बहुत सफल अपना कार्य कर रहे हैं। जी,
तो बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमें समय देने के लिए।
धन्यवाद पूजा जी।
ये थे हमारे साथ संजीव शर्मा जी, जो राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान के कुलपति हैं। आयुर्वेद में तमाम तरीके की स्कोप है, आपके व्यावसायिक से लेके आपकी दैनिक जीवन जीने की कला तक का। आज हमने ये सारी बातें डिस्कस की थी सर से। आ, तो आप हमारा कार्यक्रम देखना ना भूलें, और अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो N I A dot N I C dot in पे जाके भी आप इनकी जो राष्ट्रीय आयुर्वेदिक संस्थान की वेबसाइट है उस पे जाके आप तमाम तरीके के कोर्सेज़ को एक्सप्लोर कर सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। आयुर्वेद बढ़ेगा तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा। आपके साथ thinQ360 में ये थे हमारे साथ संजीव शर्मा जी और मैं हूँ पूजा। नमस्कार।